दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Facebook Account को हमेशा के लिए डिलीट किस तरह से करते हैं और अगर डीएक्टिवेट करना हो टेम्परेली तो वो कैसे करते हैं, इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को।
दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने इस Facebook Account को हमेशा के लिए डिलीट करना तो आपको फेसबुक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद क्लिक करेंगे आप सिंपली प्रोफाइल वाले आइकन पे। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों ये इंटरफेस आप सभी के सामने आ जाएगा। अपने Facebook Account को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं परमानेंट तो आपको आ जाना है दोस्तों नीचे स्क्रॉल कर और यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये पेज आपके सामने आ जाएगा। सबसे ऊपर आपके सामने ऑप्शन आएगा सेटिंग का, इस पर आप क्लिक कर देंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड का दोस्तों वेट करेंगे और आपके सामने ये इंटरफेस शो हो जाएगा। सबसे ऊपर लिखा हुआ है दोस्तों अकाउंट सेंटर, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने आ जाएगा। नीचे लिखा हुआ है दोस्तों पर्सनल डिटेल्स, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद चार ऑप्शन आपके सामने आते हैं, लेकिन आपको सबसे नीचे आना है और क्लिक करना होगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पे। जैसे ही इस पर आप क्लिक कर देंगे दोस्तों तीन ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे, लेकिन नीचे जो सेकंड नंबर पर ऑप्शन है डीएक्टिवेशन और डिलेशंस का, इस पे आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ दोस्तों आपके सामने आपका इंस्टाग्राम अकाउंट और आपका Facebook Account ये दोनों आकर शो हो जाएंगे। अगर दोस्तों आप चाहते हैं अपने Facebook Account को हमेशा के लिए डिलीट करना तो Facebook Account को सिलेक्ट कर लेंगे और इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आपके सामने आते हैं। एक ऑप्शन आपके सामने आता है दोस्तों डीएक्टिवेट अकाउंट का और एक ऑप्शन आपके सामने आता है डिलीट अकाउंट का। अगर आप अपने Facebook Account को डीएक्टिवेट करते हैं टेम्परेली तो क्या बेनिफिट मिलेगा, चलिए मैं आपको पहले इसके बारे में बताता हूं, क्योंकि ये भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है। एग्जाम्पल के लिए अगर दोस्तों आप अपने Facebook Account को अभी के टाइम में टेम्परेली डीएक्टिवेट करते हैं तो आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आपका जो फेसबुक का अकाउंट है वो फेसबुक से यहाँ पर हाइड कर दिया जाएगा। कोई भी अगर उसे सर्च करेगा तो सर्च में नहीं आएगा, ना ही कोई फ़ोटो जो आपने अपलोड की है वो दिखाई जाएंगे, ना ही कोई वीडियो आपकी दिखाई जाएगी जो आपने अपलोड की है। ये बेनिफिट दोस्तों आपको मिलेगा अपने Facebook Account को डीएक्टिवेट करने का। लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी डीएक्टिवेट अपना करा Facebook Account और आप चाहते हैं दोबारा से इसे एक्टिवेट करना तो वो भी कर पाएंगे। जैसे कि अगर आपने अभी डीएक्टिवेट करा अपने Facebook Account और आप चाहते हैं कि दो महीने बाद दोबारा से मैं इसे एक्टिवेट करूं तो वो भी आप कर पाएंगे। करना कुछ नहीं है, दोबारा से बस आपको अपने Facebook Account में सेम यूज़र आईडी पासवर्ड से लॉगिन करना है। लॉगिन करते ही दोस्तों आपका जो Facebook Account है वो फिर से यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा और फिर से आप उसे यूज़ कर पाएंगे। ये बेनिफिट मिलता है डीएक्टिवेट करने का अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को। लेकिन दोस्तों अगर हमें डिलीट करना हो परमानेंट तो कैसे करते हैं और क्या बेनिफिट मिलता है। परमानेंट डिलीट करने के लिए नीचे वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और बेनिफिट ये मिलता है कि अगर एक बार आपने डिलीट कर दिया तो आप फिर दोबारा उसे दोस्तों वापस नहीं ला सकते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूं दोस्तों कि अगर डीएक्टिवेट करते हैं तो कैसे करते हैं। डीएक्टिवेट करने के लिए डीएक्टिवेट को सिलेक्ट कर लेंगे।
नीचे लिखा हुआ है कंटिन्यू, यहाँ क्लिक कर कर आप इस अकाउंट को अपने डीएक्टिवेट कर पाएंगे। लेकिन ध्यान एक बात का रखें दोस्तों, अगर डीएक्टिवेट कर रहे हैं आप अपने इस Facebook Account को तो इस बात का ध्यान रखना है कि जितने फेसबुक पेज आपने बनाकर रखे हैं वो सब दोस्तों डीएक्टिवेट यहाँ पर हो जाते हैं। सारे फेसबुक पेज आपके सामने यहाँ पर आकर शो हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं डीएक्टिवेट करना तो कंटिन्यू पे क्लिक करें और डीएक्टिवेट कर दें पासवर्ड एंटर करने के बाद। यहाँ से करते हैं एक बात करते हैं परमानेंट डिलीट की। तो परमानेंट डिलीट करने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर टिक लगा दिया है डिलीट अकाउंट पे। अब नीचे लिखा हुआ है कंटिन्यू, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे जैसे ही दोस्तों हमने क्लिक करा तो हमारे इस Facebook Account में जितने भी हमने पेज बनाकर रखे हैं दोस्तों वो सब यहाँ पर शो हो चुके हैं। मैं आपसे दोस्तों एक बात बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ, अगर आप अभी के टाइम में अपने इस Facebook Account को डिलीट कर रहे हैं तो आपके जितने फेसबुक पेज है जो इस अकाउंट में बने हुए हैं वो सारे के सारे आपके डिलीट हो जाएंगे हमेशा के लिए और वो वापस नहीं आएंगे। ये आप दोस्तों ध्यान रखें। अगर आप चाहते हैं डिलीट करना परमानेंट तो बस करना कुछ नहीं है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ आप सिलेक्ट करेंगे एक रीज़न कि क्यों दोस्तों आप अपने इस Facebook Account को हमेशा के लिए डिलीट कर रहे हैं। ये एक रीज़न आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद क्लिक करेंगे आप कंटिन्यू पे। उसके बाद यहाँ भी कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ दोस्तों आपको ध्यान से देखना है, यहाँ अगर आप डिलीट कर रहे हैं अपने इस Facebook Account को तो आपको कुछ ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों दिए जाते हैं। जैसे कि दोस्तों आप अपना जो डाटा है फेसबुक का वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने किसी और Facebook Account में, ये बेनिफिट आपको मिलेगा। या फिर जो भी फेसबुक की आपकी इन्फॉर्मेशन है उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड इन्फो पे क्लिक अगर, ये बेनिफिट भी आपको दोस्तों देखने यहाँ पर मिल जाता है। अगर आपको डाउनलोड करनी है तो डाउनलोड इन्फो पे क्लिक करें और यहाँ से डाउनलोड कर लें। अगर ट्रांसफ़र करनी है तो ट्रांसफ़र इन्फो पे क्लिक करें और ट्रांसफ़र कर लें। और चेक करना चाहते हैं कि कौन-कौन से ऐप आपके लिंक है तो we link app पे क्लिक करें और चेक कर लें। चलिए बात करते हैं डिलीट करने की। डिलीट करने के लिए बस कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको एंटर करना होगा बस पासवर्ड अपना Facebook Account का और कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपका जो Facebook Account है दोस्तों ये हमेशा के लिए यहाँ से डिलीट कर दिया जाएगा। इस तरह से आप डिलीट करते हैं अपने Facebook Account को। बहुत सारे यूज़र दोस्तों ऐसे भी होंगे जिन्हें अपना ये पासवर्ड ही याद नहीं होगा। तो पासवर्ड कैसे रीसेट करते हैं चलिए मैं आपको ये भी बताता हूँ। नीचे लिखा हुआ है फॉरगेट पासवर्ड, यहाँ आप एक बार क्लिक करें। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको वेट करना है कुछ सेकंड का और ये पेज आपके सामने आएगा। अब यहाँ दोस्तों आप सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। आपके इस मोबाइल नंबर व्हाट्सएप पर एक कोड जाएगा, वो एंटर करने के बाद आप एक नया पासवर्ड दोस्तों अपना बना पाएंगे और फिर से दोस्तों इसमें लॉगिन करने के बाद आप अपने Facebook Account को परमानेंट डिलीट कर देंगे अपना पासवर्ड एंटर करने के बाद। इस तरह से पासवर्ड फॉरगेट कर एक नया पासवर्ड बनाते हैं अगर आप पासवर्ड भी भूल गए हैं। बस करना कुछ नहीं है, अपना Facebook Account का पासवर्ड एंटर करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है, डिलीट my account पे क्लिक करेंगे और Facebook Account आपका हमेशा के लिए डिलीट यहाँ से हो जाएगा। इस तरह से डिलीट करते हैं दोस्तों आप अपने Facebook Account को परमानेंट और इस तरह से टेम्परेरी डीएक्टिवेट भी करते हैं, जैसे कि मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे फिर से एक ऐसी नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।